आजियाबाद से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर लोनी बोल्डर के बैटा हाजीपूर मौलाना आजाद कलोनी में एक ही परिवार के छे सदस्यों की शोट सर्किट के कारण आग लगने से दर्दनाग मोट हो गई मरने वालों में पांच बच्चे और एक बज़ुरुखे ये सभी एक ही परिवार के दे सुरवाती जाच में हाज़े की वज़ा सोट सर्किट बताई जा रही है जानकारी के मुताबिक दिल दहरा देने वाली ये हाज़सा लोनी बोल्डर के बैटा हाजीपूर मौलाना आजा और भाई ये इनकी प्ताइ और ये छे बच्चे इनके पास सोजे थे जयसे मोगत में के बड़ी पास सो जाते हैं वो माबाप भी बिना भ्रोसे के अकने बच्चे को छोड़के चले एक सर्किट सोट होया क्या होया ये तो अल्ला ही जाने या भगवान जाने जो भी बात है उचकी वज़े से मकान में अग लगी क्या चीज जला कपड़ा जला पहले पहले कोई प्लास्टिक जली क्या हुआ क्या यह तो दिखाई दे रहा है दर एल्सीडी जल ली है बहुत सारी चीजे जल ली है और उसमें दुआ होने के वज़े से वायर ब्रिगर की गाड़ी किसमे सब्सक्राइब क्या नाम है जी आपका आसीफली क्या हुआ है जी कितने लोग है जी यह चे लोग है कैसे कैसे हुआ था लेडिस कितनी है इसमें चार लेडिस है एक बड़ी है जी बच्चे चोटे-चोटे बच्चे है आठ साल से बारे साल तक है जी क्या नाम है आपका मुन्ना मुन्ना बताइए कैसे क्या बात हुए सुबार बच्चों के लिए इस्कूल के लिए उठाने गए बच्चे जब पता लगा है बच्चे जले पड़े हैं अगलत कुपी है उससे पहले तो किसी को पता नहीं लगता परिवार में छेजाद जने थे और बागी साधी में गए थे और इसको भावश्ती इनकी बड़ मुझे जो घटना घटी है किस क्या कारणा इस घटना के लिए उससे आग लगी आग से कमरे में दुआ हुआ हुआ और बच्चे सो रहे थे आप है पांच बच्चे ते एक लेटीज थी मौके पर कितने लोग खतम हुए च्या कर श्या हो गए पांच बच्चे और एक लेटीज थी थी थी